Namaskar Dosto Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विवेक कुमार। मेरे पास है यहाँ पर रेडमी का note 9 Pro और रेडमी का note 10 जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। और आज मैं करने वाला हूँ इन दोनों फ़ोन का फुल कंपैरिजन और हम देखेंगे क्या डिफरेंस आपको यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए मिलता है। दोनों ही फ़ोन सेम प्राइस के हैं और देखेंगे सेम प्राइस में आपको कौन सा फ़ोन यहाँ पर परचेज करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन से। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें थिकनेस की, तो Redmi Note 9 की थिकनेस है 8.3 mm, जबकि Redmi Note 9 Pro की थिकनेस है 8.8 mm, यानी कि थोड़ा सा स्लिम है यहाँ पर Note 10। साथ ही दोनों ही फ़ोन के राइट साइड में आपको पावर और वॉल्यूम कीज मिल जाते हैं और दोनों ही फ़ोन के पावर की में फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको दिया हुआ है। टॉप पर यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आईआर ब्लास्टर और सेकेंडरी माइक आपको मिल जाता है। वहीं Redmi Note 10 में टॉप पर स्पीकर भी दिया हुआ है, यानी कि डुअल स्पीकर के साथ आता है, एक स्पीकर के बॉटम में भी है। लेफ्ट साइड में है दोनों ही फ़ोन का सिम ट्रे, यहाँ पर आप अपनी सिम इंसर्ट कर पाएंगे। और ये है बॉटम साइड, दोनों ही फ़ोन का स्पीकर आपको यहाँ मिल जाता है, चार्जिंग जैक है, माइक है और ईयरफोन जैक है। तो Redmi Note 9 dual speaker के साथ आता है, यानी कि एक बॉटम साइड में एक टॉप साइड में, दो स्पीकर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। और दोस्तों ये है दोनों ही फ़ोन का बैक। बैक से दोनों ही फ़ोन ग्लॉसी फिनिश के साथ आते हैं, लेकिन डिफरेंस ये है Note 9 Pro का जो बैक है वो है ग्लास का और साथ ही गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है यहाँ पर, जबकि Redmi Note 9 का बैक प्लास्टिक का है, यहाँ बोल रहे ग्लास्टिक का है। साथ ही दोनों ही फ़ोन का ब्रांडिंग आपको मिल जाएगा। साथ ही दोनों ही फ़ोन का कैमरा सेटअप आपको डिफरेंट देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप बात करें सेटअप किसका बढ़िया, तो यहाँ पर Redmi Note 9 का जो कैमरा सेटअप है वो ज़्यादा अच्छा है। साथ ही दोनों ही फ़ोन का जो फ्रेम है वो प्लास्टिक का ही बना हुआ है। तो डिज़ाइन के मामले में obviously Redmi Note 9 Pro ज़्यादा ड्यूरेबल है, क्योंकि गोरिल्ला ग्लास 5 है और वहाँ पर आपको प्रोटेक्शन दिया हुआ है गोरिल्ला ग्लास 5 का, और Redmi Note 10 के बैक में आपको प्लास्टिक मिलेगा। अब यहाँ पर दोनों ही फ़ोन को बूट कर लेते हैं फटाफट और फिर देखेंगे इंटरनल हार्डवेयर क्या कहता है इन्हीं दोनों फ़ोन का। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन पंच होल डिस्प्ले के साथ आते हैं, बस यही सिमिलरिटी है। बाकी बात करें साइज़ की, तो Note 9 Pro में six point six sorry six point six seven inch की full H D plus I P S display है, जिस पर है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन। वहीं Note 10 में आपको मिलती है 6.43 इंच की full H D plus super AMOLED display, यहाँ पर प्रोटेक्शन है गोरिल्ला ग्लास फाइव सॉरी थ्री का। तो गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है Note 9 Pro में, यानी कि ड्यूरेबल ज़्यादा है। लेकिन अगर डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो वहाँ पर Note 9 Pro में आईपीएस है, जबकि Note 10 में आपको सुपर एमोलेड मिलेगी, यानी कि डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पर Note 10 की ज़्यादा बेहतर है as compare to Note 9 Pro। और साइज़ भी यहाँ पर थोड़ा सा छोटा है, तो कॉम्पैक्ट लगेगा आपको Note 10 as compare to Note 9 Pro, और थोड़ा लाइट वेट भी है यहाँ पर Note 10 as compare to Note 9 Pro। तो overall display durability Note 9 Pro की अच्छी है, लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर Redmi Note 10 की ज़्यादा बेहतर आपको मिल जाएगी। साथ ही ये है दोनों ही फ़ोन का क्विक पैनल, और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीक्वेंस वाइज दोनों ही फ़ोन में सेम फीचर्स हैं, कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। मोबाइल हॉटस्पॉट से लेके और स्कैनर तक, और फिर सेकंड पेज पर भी यहाँ पर बिल्कुल सेम स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है दोनों ही फ़ोन में।
बात करें अगर हार्डवेयर की तो यहाँ पर चलते हैं दोनों ही फ़ोन के अबाउट फ़ोन सेक्शन में और देखते हैं हार्डवेयर क्या आपको दिया हुआ है इन्हीं दोनों फ़ोन में। तो ये है दोनों ही फ़ोन का अबाउट फ़ोन सेक्शन। और सबसे पहला अगर बात करते हैं एम आई यू आई की, तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में एम आई यू आई का वर्जन ट्वेल्व आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और बात करें अगर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम की तो वहाँ पर डिफरेंस है। Redmi Note 10 इनबॉक्स में लेकर आता है एंड्रॉयड 11, जबकि Redmi Note 9 Pro inbox में एंड्रॉयड 10 के साथ आता है। प्रोसेसर में बहुत बड़ा डिफरेंस है। Redmi Note 10 में आपको मिलता है Snapdragon six seven eight octa core processor जो कि 11 नैनोमीटर पर वर्क करता है, और जीपीयू है यहाँ पर एड्रीनो 612 यानी कि 612, जबकि Note 9 Pro में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 720G, ये वर्क करता है 8 नैनोमीटर पर, और यहाँ पर जीपीयू है एड्रीनो 618 यानी कि 618। तो हार्डवेयर के मामले में यहाँ पर totally Redmi Note 9 Pro ज़्यादा अच्छा है as compare to Redmi Note 10। साथ ही बात करें अगर बैटरी की तो Redmi Note 9 Pro में बैटरी है पाँच हज़ार बीस एम एच की, वहीं Redmi Note 10 में बैटरी आपको पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है। तो बैटरी का कोई खास डिफरेंस नहीं है, लेकिन प्रोसेसर का बहुत बड़ा डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है। Note 9 Pro का जो प्रोसेसर है वो ज़्यादा अच्छा है as compare to Redmi Note 10। साथ ही बात करें दोनों ही फ़ोन के यूआई फीचर्स की, तो ये है सेटिंग्स, और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कुछ खास डिफरेंस आपको दोनों ही फ़ोन में देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों ही फ़ोन में एम आई यू आई ट्वेल्व है। और यहाँ पर आप देख पा देख सकते हैं special features, game turbo, video tool box, floating icon, और यहाँ पर एक लाइट मोड करके एक्स्ट्रा ऑप्शन है आपको Redmi Note 9 Pro में। बाकी digital wellbeing, additional setting, battery performance, privacy protection, password, display. Note 10 में आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा मिलती है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। ये सुपर एमोलेड डिस्प्ले का पार्ट होता है जो कि आपको Redmi Note 9 Pro में नहीं मिलेगा। बाकी और कोई डिफरेंस यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के यूआई फीचर्स में आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा। तो एम आई यू आई ट्वेल्व है तो फीचर्स भी यहाँ पर सेम है, केवल एक फीचर्स एक्स्ट्रा है यहाँ पर नोट 10 में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का, जो कि Redmi Note 9 Pro में नहीं है। और ये है दोनों ही फ़ोन का सिक्योरिटी, और यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाते हैं फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक। अब यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक कर लेते हैं एनरोल, और फिर देखेंगे परफॉर्मेंस यहाँ पर किस फ़ोन की ज़्यादा अच्छी आपको देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एनरोल कर लिया है दोनों ही फ़ोन में फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक। अब बारी आती है परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं किस फ़ोन की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी आपको मिलती है। तो पहले यहाँ पर ट्राई कर लेते हैं फेस लॉक और देखते हैं परफॉर्मेंस कैसी है यहाँ पर दोनों ही फ़ोन की फेस लॉक में। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फेस लॉक में कोई खास डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में नहीं है। दोनों ही फ़ोन प्रॉपरली और काफ़ी फास्ट फेस को अनलॉक कर रहे हैं। हालांकि Note 9 Pro little bit faster है, लेकिन इतना फास्ट नहीं है, ठीक है दोनों ही फ़ोन का फेस लॉक। और फिंगरप्रिंट दोनों ही फ़ोन के साइड में है, और परफॉर्मेंस आप यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे, फिंगरप्रिंट भी काफ़ी फास्ट दोनों ही फ़ोन अनलॉक कर रहे हैं। यहाँ पर कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन के फिंगरप्रिंट में आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा। अगर आप प्रॉपर टच करेंगे तो एक बार में ही और काफ़ी फास्ट यहाँ पर फिंगरप्रिंट अनलॉक दोनों ही फ़ोन कर देंगे। तो अभी तक हमने देखा डिज़ाइन जिसमें Redmi Note 10 काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। डिस्प्ले note 10 की ज़्यादा अच्छी है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले, लेकिन हार्डवेयर में totally Redmi Note 9 Pro ज़्यादा अच्छा है। अब बारी आती है कैमरे की, तो कैमरे में दोनों ही फ़ोन में क्वाड कैमरा सेटअप आपको दिया हुआ है और जो मेन कैमरा है दोनों ही फ़ोन का वो 48 मेगापिक्सल का है और दोनों ही फ़ोन में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और आपको 2 मेगापिक्सल का डेप्थ मिल जाता है। नोट 10 में 5 मेगापिक्सल का मैक्रो है, सॉरी 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है, जबकि note 9 Pro में 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया हुआ है। फीचर्स यहाँ पर सेम है, आप देख पा रहे होंगे ये फोटो मोड है और ये है दोनों फ़ोन का अल्ट्रा वाइड और ये मेन और लास्ट में जूम का ऑप्शन है। साथ ही फ्लैश, HDR, AI और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में आपको मिल जाते हैं। नोट 9 Pro में एक चीज़ एक्स्ट्रा है, गूगल लेंस, जो कि नोट 10 से हटा दिया गया है। साथ ही ये है दोनों ही फ़ोन का वीडियो रिकॉर्डिंग मोड और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन है और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड दोनों यहाँ भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे दोनों ही फ़ोन में। बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर डिफरेंस नहीं है दोनों ही फ़ोन में, HD, full HD और 4K तक का वीडियो आप रिकॉर्ड कर पाएंगे दोनों ही फ़ोन से। डिफरेंस यहाँ पर कुछ भी आपको नहीं मिल रहा। आप देख पा रहे होंगे फुल HD पर 60 FPS का वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट दोनों ही फ़ोन में यहाँ भी है। ये है प्रो मोड और दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर कुछ डिफरेंस नहीं है। और ये है दोनों ही फ़ोन का पोर्ट्रेट मोड। पोर्ट्रेट मोड पर यहाँ पर डिफरेंस कुछ नहीं है। बैकग्राउंड ब्लरनेस को एडजस्ट करने का ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में है, AI का ऑप्शन भी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में है। साथ ही फिल्टर्स और ब्यूटी मोड ये दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब ला गया मोर का ऑप्शन, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे नाइट मोड, 48 मेगापिक्सल कैमरे का option, slow motion, panorama, document mode और यहाँ पर आपका टाइम लैप्स और AI watermark. तो यहाँ पर भी बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं है। दोनों ही फ़ोन के कैमरे में कोई डिफरेंस यहाँ पर आपको नहीं मिलता है, चाहे बात कैमरे क्वालिटी की हो, कहाँ कैमरा फीचर्स की हो। Front camera Redmi Note 9 Pro में 16 मेगापिक्सल का। और बात करें अगर फीचर्स की तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले चलते हैं मोर में और देखते हैं यहाँ पर फीचर्स क्या मिलते हैं आपको फ्रंट पर। नाइट मोड आप देख पा रहे होंगे फ्रंट पर वर्क कर रहा है। नाइट मोड के साथ 48 मेगापिक्सल फ्रंट पर वर्क नहीं करेगा। और ये है short video, sorry slow motion front पर वर्क कर रहा है। और पेनारोमा ये भी फ्रंट पर आपका वर्क कर रहा है। और नेक्स्ट यहाँ पर डॉक्यूमेंट फ्रंट पर वर्क नहीं करेगा। और ये है यहाँ पर स्लो मोशन वीडियो फ्रंट पर ये भी वर्क कर रही है। टाइम लैप्स ये फ्रंट पर वर्क नहीं कर रही, टाइम लैप्स फ्रंट पर वर्क नहीं कर रहा। एक और लास्ट फीचर है यहाँ पर AI watermark, ये फ्रंट पर वर्क कर जाएगा। और ये है यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड, और पोर्ट्रेट मोड में यहाँ भी वही आप देख पा रहे होंगे फ्लैश, AI और फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। बैकग्राउंड ब्लरनेस को एडजस्ट करने का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ब्यूटी मोड भी है। ये है नॉर्मल फोटो मोड, यहाँ पर फ्लैश, HDR, AI और फिल्टर्स और ब्यूटी मोड अवेलेबल हैं नॉर्मल फोटो मोड पर भी। उसी के साथ ये है वीडियो रिकॉर्डिंग, और यहाँ पर भी आपको ब्यूटी फिल्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। और बात करें अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की तो HD और फुल HD दो तरह से वीडियो आप यहाँ पर रिकॉर्ड कर पाएंगे। और प्रो मोड फ्रंट पर वर्क कर, नहीं करता।
note 10 की अगर बात करें तो यहाँ पर कैमरा है थर्टीन मेगापिक्सल का। और बात करें अगर फीचर्स की तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ भी स्टार्टिंग करते हैं मोड से, नाइट मोड चेक करते हैं तो आप देख पा रहे होंगे फ्रंट पर वर्क नहीं कर रहा है इसका नाइट मोड। और साथ ही देखते हैं और क्या फीचर्स है, फोर्टी एट ये कम नहीं करेगा फ्रंट पर। और साथ ही यहाँ पर बात करते हैं शॉर्ट वीडियो की और देखते हैं क्या वर्क करती है फ्रंट पर। तो बिल्कुल यहाँ पर शॉर्ट वीडियो फ्रंट पर वर्क कर रही है जो कि नोट 9 प्रो में नहीं थी। पैनोरमा फ्रंट पर आपको दिया हुआ है और पैनोरमा के बाद और क्या है हमारा डॉक्यूमेंट फ्रंट पर वर्क नहीं करेगा। स्लो मोशन, स्लो मोशन भी यहाँ पर फ्रंट पर वर्क नहीं कर रहा। तो फ्रंट कैमरे में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। फीचर वाइज टाइम लैप्स यहाँ पर वर्क कर रहा है फ्रंट पर, बिल्कुल दोनों ही फ़ोन में कर रहा है। तो दो मेन फीचर्स नाइट मोड और स्लो मोशन फ्रंट पर वर्क नहीं कर रहे हैं Redmi Note 10 में। साथ ही यह पोर्ट्रेट मोड, यहाँ पर वही सेम फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। फोटो मोड, यहाँ पर भी वही सेम फीचर्स हैं। Flash, H D R, beauty, filters, A I और यह वीडियो रिकॉर्डिंग, यहाँ पर भी वही ब्यूटी और फिल्टर्स आपको मिल जाएंगे। और एच डी और फुल एच डी दो तरह से वीडियो आप रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो दोस्तों रियर कैमरे में कोई डिफरेंस दोनों ही फ़ोन में नहीं है एक परसेंट, लेकिन फ्रंट कैमरे की फीचर्स यहाँ पर Redmi Note 9 Pro के ज़्यादा अच्छे हैं क्योंकि स्लो मोशन और नाइट मोड दोनों ही वहाँ पर फ्रंट पर वर्क कर रहे हैं जो कि नोट 10 में नहीं है। अब बारी आती है प्राइस की। देखिए मेरे पास फिलहाल ये दो फ़ोन हैं, Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 10। Note 10 six one twenty eight के साथ आता है चौदह हज़ार रुपये का, यानी तेरह नौ सौ नब्बे, जबकि Note 9 Pro four sixty four के साथ आता है तेरह नौ सौ नब्बे, यानी दोनों ही फ़ोन सेम प्राइस में, लेकिन यहाँ पर रैम रोम का फ़र्क है। अब बारी आती है कि चौदह हज़ार में आप दोनों में से कौन सा फ़ोन चूज़ करेंगे। तो जिसको अच्छा हार्डवेयर चाहिए होगा वो यहाँ पर परचेज करेगा Redmi Note 9 Pro, और जिसको नॉर्मल हार्डवेयर से काम चल जाएगा, स्नैपड्रैगन सिक्स सेवन एट अच्छा प्रोसेसर है, और जिसको लुकिंग अच्छी चाहिए, डिस्प्ले अच्छी चाहिए, और वो यहाँ पर परचेज कर सकता है Redmi Note 10 को। तो ये था हमारा Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 10 के बीच फुल कंपैरिजन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.